आज हम बनाने जा रहे हैं दही वाली चिकन करी। इसके लिए हमने यहाँ 500 ग्राम चिकन ले लिया है, उसे अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इसमें हम चार चम्मच दही ऐड कर रहे हैं। इसमें मैंने चार चम्मच दही ऐड कर दिया है। दही आपका खट्टा नहीं होना चाहिए, नहीं तो इससे आपका चिकन खट्टा बनेगा। दही बिल्कुल फ्रेश होना चाहिए। इसमें मैंने चार चम्मच दही ऐड कर दिया है, देख सकते हैं आप। फिर हम इसे अच्छे से मैरिनेट करेंगे। इसमें हम पहले अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है मैंने, यहाँ दो बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। फिर मैंने एक छोटी चम्मच हल्दी डाली है। फिर एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच नमक। फिर हम इसे अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेंगे ताकि हमारा मसाला सारे चिकन में अच्छे से मैरिनेट हो जाए। इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे, अच्छे से मिलाते हुए अच्छे से मिक्स करके हम इसे आधे घंटे के लिए ढककर रख देंगे। आप चाहे तो इसे एक घंटे के लिए भी ढककर रख सकते हैं। ये देखिए हमारा आधा घंटा हो गया है। अब हमारा कढ़ाई में ऑयल भी गर्म हो गया है। यहाँ पे हम दो तेज़पत्ता इसमें ऐड कर देंगे। मैंने यहाँ पे दो तेज़पत्ता ऐड कर दिया है। अब हम कुछ खड़े मसाले लेंगे। यहाँ पे मैंने दो इलायची, गोल लौंग, गोल मरीच लिया है जो इसमें ऐड कर देंगे। फिर मैंने चार बड़े प्याज काटे थे जो इसमें ऐड कर देंगे। फिर इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। मैंने यहाँ पे चार बड़े प्याज छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिए थे। इसे अच्छे से फ्राई करें ताकि इस ये ब्राउन हो जाए। देख सकते हैं, अभी मैं इसे अच्छे से फ्राई करूँगी। देखिए इसका कलर बिल्कुल चेंज हो गया है, ये हल्का ब्राउन हो रहा है। इसे अच्छे से पकाएँ। अब इसमें हमने जो मैरिनेट किया हुआ चिकन ऐड कर देंगे। देखिए ये मैंने जो मैरिनेट चिकन किया था वो ऐड कर दें। आप इस चिकन को जितनी देर मैरिनेट करके रखेंगे आपका चिकन उतना ही स्वादिष्ट बनेगा। मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं था इसलिए मैंने आधी घंटे रखी। आप चाहे तो एक घंटा दो घंटा भी रख सकते हैं। अब मैं इसमें कुछ मसाले ऐड करूँगी। यहाँ पे मैंने फिर से एक चम्मच हल्दी, दो चम्मच धनिया पाउडर, ज़ीरा पाउडर, मिर्च पाउडर ऐड कर दिया। मैंने उस मैरिनेट करने में इसीलिए मसाले कम ऐड किए थे क्योंकि मुझे अभी भी इसमें ऐड करना था। आप चाहे तो इसमें कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। मैंने इसमें दो बड़े चम्मच चिकन मसाला ऐड कर दिया जो इसका स्वाद और भी दुगना कर देगा। इसमें अगर आपको कलर लाना है बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा तो इसमें आप शाही लाल मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। वो तीखा नहीं होता है, बस उसमें कलर होता है। लेकिन मैंने यहाँ इस्तेमाल नहीं किया है। फिर उसे अच्छे से मिक्स करें सारे मसालों के साथ। मैंने यहाँ पे सारे मसाले के साथ अच्छे से मिक्स किया है। इसे अच्छे से भूनें, फिर इसे थोड़े देर के लिए ढककर पकाएँ।
ये देखिए, मैं इसे चलाऊँगी, इसका कलर कितना ही अच्छा हो गया है। मैंने इसमें लाल शाही मिर्च भी नहीं डाला, फिर भी इसका कलर बहुत अच्छा हो गया। आप इसे बहुत ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से फ्राई करें तो इसका कलर काफ़ी अच्छा आएगा। फिर इसे ढक ढक कर पकाएँ ताकि हमारा चिकन अच्छी तरह से पक जाए। ये देखिए हमारा चिकन का कलर कितना अच्छा आ गया है। मैंने इसमें दही डाला है, इसलिए थोड़ा ये ऐसा येलो येलो लग रहा है। आप इसे अगर अच्छे से फ्राई करेंगे तो इसका कलर काफ़ी अच्छा आ जाएगा। इसे काफ़ी अच्छे से फ्राई करना है। अब इसे हम बिना ढके मीडियम फ्लेम पे अच्छे से फ्राई करेंगे ताकि इसका जितना भी पानी है सारा सूख जाए। देखिए मैंने इसे अच्छे से फ्राई किया है ताकि इसका जितना पानी था वो सूख जाए। तभी इसमें पानी ऐड करना है। इसको पहले पूरा सुखा लेना है और बार बार इसे चलाते रहे ताकि ये कढ़ाई में चिपके ना। और अभी इसे ढकना नहीं है, इसे बिना ढके अच्छे से फ्राई करके इसके सारे पानी को सुखा लेना है। ये देखिए मैंने अच्छे से फ्राई करते हुए सारे पानी को सुखा लिया है। देख सकते हैं आप, इसमें बिल्कुल भी पानी अब नहीं है। इसमें से ऑयल भी ऑयल भी छोड़ दिया है। अब इसमें हम एक से डेढ़ ग्लास पानी ऐड करेंगे। पानी आप अपने अकॉर्डिंग ऐड करें, आपको जितना ग्रेवी चाहिए। मैंने यहाँ पे डेढ़ ग्लास से थोड़ी सी कम पानी ऐड की है। अगर आपको ग्रेवी कम चाहिए तो अब एक गिलास पानी ऐड करें। अगर आपको ग्रेवी ज़्यादा चाहिए तो अपने अनुसार ऐड कर सकते हैं। अब इसमें उबाल आ गया है, इसमें हम हरा धनिया काट कर डाल देंगे। फिर इसे ढक कर हम पकाएँगे दस मिनट तक। ये देखिए हमारा दस मिनट हो गया है और हमारा ग्रेवी भी थिक हो गया है। देख सकते हैं आप, ये कितना अच्छा लग रहा है देखने में और खाने में उतना ही स्वादिष्ट है। आप इसे एक बार घर में ज़रूर बनाएँ। अब मैंने इसे गर्मा गर्म सर्व कर दिया है खाने के लिए। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। आप एक बार बनाएँगे तो आपके मेहमान उंगलियाँ चाटते रह जाएँगे। तो इसलिए इस रेसिपी को आप एक बार घर में ज़रूर ट्राई करें। अगर आप ये दही वाली चिकन एक बार ट्राई करेंगे तो बार बार आप यही बनाएँगे। देख सकते हैं ये कितना लाजवाब लग रहा है और खाने में उतना ही स्वादिष्ट है। मैं बता नहीं सकती आपको ये खाने में कितना अच्छा लगता है। आप इसे राइस, रोटी किसी के भी साथ खाएँ, ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और एक लाइक ज़रूर दें और मुझे कमेंट करें कि ये कैसा लगा आपको। मुझे बहुत ही अच्छा लगता है और मैं आपके लिए और ऐसी ही अच्छी अच्छी रेसिपी लेकर आऊँगी। अगर आपको और भी कोई रेसिपी जाननी हो तो मुझे कमेंट करें, मैं आपके लिए वो रेसिपी ज़रूर बनाऊँगी। Thank you.